एक कुंडली सौ समाधान देश की हर जोतिश्य पद्धती के समावेश के साथ संपोर्ण आकर्षिक और सबसे सटी एस्ट्रोसेज ग्रिहत कुंडली आज अभी लें क्यूंकि भविश्य में ही छिपे हैं जीवन के संकेट जय श्रीगने शायनमह दोस्तों स्वागत है आप सभी का दुनिया के नंबर वन जोतिश यूट्यूब चैनल एस्ट्रोसेज टीवी पर हर हफ्ते की तरह मैंने हराजपूत आपके सामने हाजिर हो लेकर साप्ताहिक राशी फल इस साप्ताहिक राशी फल में हम बात करेंगे 25 इस मई से 13 मैबेच के साथ दिनो के बारि में यliness सात्ताहिक राशी फल 1ज वैदिक जोतिश पराधारित आपके लिए बोहत की उपशोगी है क्योंकि իला देश wäre के सभी 12 राशिओं के महत्पुर्ण पहलियों से जुरी भविश्यवाणी दी यहां आपको बताते ह। आज विशेशांक भी आपको हम बताते हैं यानि मर्शुहूर हस्तियों का जौनम दिन इस अफते आता है हम उसके बारे में भी आपको बताते हो यह नया सग्मेंट हमने आपके ही कहने पर शुरू किया है जो आपको पसंद भी आता है आपके कमेंट से हमें पता चलता है दोस्तों इस राशीफल में हम आपको कुछ जोतिशे उपाए भी बताएंगे जो आपके जीवन में चल रही परिशानियों से पीचा छोड़ाने में आपकी मदद करेगा तो देर किस बात की चली अभी आपको बताते हैं 25 मई से 30 मई के बीच का सापताहिक राशीफल और जानते हैं क कि क्या खास लेकर आने वाला है ये सप्ता आप सभी के लिए लेकिन उससे पहले जितने लोग हमारे व्योर्स हैं उन सभी के प्यार के लिए आप सभी का तहें दिल से शुक्रिया आपका प्यार जो है हमें कमेंट के द्वारा आपके लाइक के द्वारा जो है हमें पता चल इस सप्ताह का अंत शुकलपक्ष की नौमित थी यानि 31 मई रविवार को होगा इस सप्ताह हिंदू पंचांग के नुसार कोई बड़ा तीस दिवहार नहीं है यानि कोई बहुत बड़ा खास फस्टेवल नहीं है जो हम सेम डेज में जैसे कि सोमवार के दिन जैसे हम पूजा करते हैं शिव जी की मंगलवार को करते हैं हनुमान जी की ऐसे ही हर भगवान की पूजा साथो दिन होगी और आप जो है इस पूजा पाट को भी अपने घर में रहते हुए करें बहुत जगर पे जो है लॉक्डाउन से बहुत जादा छूट मिली है लेकिन फिर भी आप धर और भी कामी की आत्रा पर अभी ना जाएं क्योंकि जाना ला melhor से नहीं है क्छा घर को दे तो आप बताएंगे आपको जनम दिन विशीष अपने जनम दिन विशीष में हम उन बॉलिवुड सतारों और भारत की कुछ ऐसे नामचीन लोगों के बारे में बताते हैं जिनका जनम दिन इस सब्सक्षत का जनम दिन होता है सबसे पहले हफते की शुरुआत में देखे तो 25 माई को प्रिसद भारतीय फिल्म निर्माता नर्देशक करन जोहर का जनम दिन आता है कुनाल खीमू का जनम दिन भी इसी दिन है 29 माई को भारत के जाने माने नाटक कार और टीवी वर्फिर्म अभिनेता पंकज कपूर का जनम दिन है 30 माई को बॉलिवुड में हास्य कलाकार और सहायक करदार के तौर अपने अभिने का लोहा मनवा चुके परिश्रावल का जनम दिन है तो इन सभी लोगों को जनम दिन की धेर सारी शुब कामना इस टूसेज की तरफ से आगे बढ़ने के लिए हम उने पूर्ट साहित करते हैं और यह कामना करते हैं कि वो ऐसे ही हमारे एंटरेन्मेंट करते रहेंगे अच्छे फिल्मों से अच्छे चीजों से तो यह जानकारी थी इस पूरे सप्ता की कौन-कौन से गोचर होंगे किनका किनका जरम दनाएगा अगर गोचर हो रहे हैं तो किस राश्री में हो रहे हैं यह सारी जानकारी हमने आपको दे दी इस पूरे हफ़ते की अब बारी आपके राश्री फल की बताएंगे हम आपका राश्री पर आधारित है यानि कि आपके मून साइन पर बेस्ट है जिन लोगों को अपनी चंद्राश्री नहीं पता है वो नीचे डिस्क्रिप्शिन वॉक्स में दिये गए लिंक पर क्लिक करके अपनी चंद्राश्री का पता लगा सकते हैं उसके लिए आपको बस अपने ब रथम भाव में चंद्रमा का गोचर होगा दशम भाव को करम भाव भी कहा जाता है इससे आपके करियर के बारे में विचार करते हैं सपता की शुरुआत में दशम भाव में चंद्रमा के गोचर से आपको कारेश्वेत्र में अच्छे फलो की प्राप्ति होगी आप अपने पारिवारिक जीवन के लिए यह समय ठीक ठाक रहेगा सपता के अगले भाग में चंद्रमा का गोचर आपके एक कादश भाव में होने से आपको धनलाब होने की पूरी संभावना है यदि किसी से उधार लिया था तो उसे चुकता कर सकते हैं यदि किसी को उधार दिया था त पूरी की संभावना है उसके सांथ ही विदेश श्यात्रा पर जाने के भी योग है सक्षार्थी जो उच्छ सक्षा के लिए विदेश जाना चाहते थे उनके मनसूबे भी द्वरान पूरे हो सकते हैं सब्ताक्यांत में चंद्रमा के प्रथम भाव में होने से मानसिक प्रेम जीवन की बात की जाए तो उस समय अच्छा रहेगा न विवाहित दमपतियों के जीवन में या महमान की दस्तक से घर में खुश्यां आ सकती हैं उपाय के तोर पर किनरों का आशिरवाद लेना आपके लिए शुभ रहेगा तो जहां भी कहें किनर देखें आपको ज़रूरुन का आशिरवाद लेए तो इस वीडियो में हमने जाना कन्या राशी के जातकों के बारे में और बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से मलते रहे बाकी जिन लोगों का जरम दिन आता है इस हफते में उनको जरम दिन की धेर सारी शुबह कामना आए और सांथ ही जो है अगर कोई तीस दिवहार या कोई फास्ट इच्ट वी को सबस्क्राइब करें क्योंकि वहां आपको हर दिन की जानकारी शाम छे बज़े वीडियो के देखें तो अगर अच्छी लगी है जानकारी तो सहीं बने रही है इस तो सीज के साथ मिलेंगे आप से अगले हफ़ती तब तक हंसते रहें मस्कुराते रहें और किसी का दिल मत दुखाईए नमस्कार